तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर राहूल गांधी ने विवादित बयान दिया है इस वक्त की ये बड़ी खबर है राहूल गांधी ने प्रधानमंत्री को पनौती कहा है जी हाँ पनौती जो ट्रिंट कर रहा था सोशल मीडिया पर उसी को आधार बनाकर राहूल गां अब राहूल के विवादित बयान पर भारतिय जनता पार्टी ने भी वार किया है और राहूल गांदी से माफी की मांग की है। जी आ, बीजेपी के और से कहा गया है कि राहूल गांदी को इसके लिए माफी मांगनी चाहिए। क्या कहा राउल गांदी ने पहले सुनी? तो ये वो राहूल गांदी का बयान रहा इससे राहूल गांदी की अपरिपक्वता भी सामने आती है कि जिस चुनाओ में चुनाओ के मुहाने पर राजस्थान मतदान के मुहाने पर खड़ा है 25 तारीकों मतदान होना है और उससे पहले राहूल गांदी ने बयान दिया है न PK News, राश्ट्र के नाम